हेलो गाईज मैं उपैंद सिंग और आप देगर हमारा यूट्यूब चैनल अनमूल वीडियो श्वाबे थे दोस्तों आपका हमारी चैनल में दोस्तों आज मैं आपके बीच लेकर आए हूँ टॉप जी के इंपोर्जन कोशन्स इन हिंदी दोस्तों आज के जी के कोशन में 20 सवाल रहेंगे उसमें आपको कम से कम 14 का जवाब सही करके दिखाना है दोस्तों तो आएए देखते हैं आज का जवज़श्ट जनलोली से समंदिद वीडियो शाथ ही दोस्तों आज की वीडियो में कुछ करेंट अफेर से भी परशन रहेंगे ठीक है दोस्तों तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत इंपोर्जन होने वाला है तो के पैसेंस के साथ आ और अपनी जानकरी को आगे बढ़ाया तो दोस्तों अगर अभी तक आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारी चैनल से जल्दी जुड़ जाएं हमारा चैनल है अनुमोल वीडियो एन एजुकेशनल चैनल जहां दोस्तों अनुमोल तो दोस्तों आई शुरू करते हैं आज का वीडियो आज का पहला सवाल सरी के किस अंग से पसीना नहीं निकलता है तो अंसर होगा दोस्तों होट next question मनुष्री की आँख की आइब्रो में कितने बाल होती है annihilator होगा मनुष्री की आँख की आइब्रो में लगभग पांशों पचास बाल होती है next question हमारा सर किस उम्र तक बढ़ता है अंसर होगा दोस्तों महिलाओं का सर 16-19 वा पूरुसों का सर 18-21 की उम्र तक बढ़ता रहता है दोस्तों next question किस फल का बीज फल के बाहर होता है answer है अश्ट्रो बेरी next question विश्व का सबसे छोटा पक्षी का नाम क्या है अंसर होगा हमिंग बर्ड जिहां दोस्तों यह विश्व का सबसे छोटा पप्ची है नेक्स्ट कोशन फलों की रानी किस फल को कहते हैं जिहां दोस्तों फलों की रानी किस फल को कहा जाता है इसका अंसर होगा दोस्तों लीची लीची को फॉलाओं की रानी कहा जाता है दोस्तों नेक्स्ट कोश्चन सुर्य कौन सी गैस का गोला है अंसर होगा हैडोजन वा हिलियम नेक्स्ट कोश्चन पेटोल को हिंदी में क्या कहते हैं जिहां दोस्तों पेटल को हिंदी में क्या कहा जाता है अंसर होगा सीला तैल या ध्रूस्वर्ण दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज एक लाइक कर दें जिहां दोस्तों आपका लाइक ही हमें अच्छी से च्छी वीडियो बनाने की प्रेणा देता है मोडिफेट करता है तो दोस्तों लाइक जल्दी करें और आगे अगला कोशन देखें नेक्स्ट कोशन इनसान के दिमाग का वजन कीतना होता है इसका अंसर है एक वैस के दिमाग का वजन करीब तीन पाउंड यानि तेरो सो से चवदो सो ग्राम होता है दोस्तों नेक्स्ट कोशन घड़ी का अविसकार किसने किया था लाजवाब कोशन है ना दोस्तों घड़ी का अविसकार किसने किया था अनसर होगा Peter Helen नेक्स्ट कोशन योग दर्सन के संपादक कौन थे? अनसर होगा दोस्तों पतंजली जिहाँ दोस्तों महरशी पतंजली योग दर्सन के संपादक थे नेक्स्ट कोशन वेदों की संख्या कितनी है? वेदों की संख्या चार है दोस्तों रिगवेद, सामवेद, अजुरवेद और अथरवेद नेक्स्ट कोश्चन किस उद्योग में अवरख कच्चे माल की रुप में परियुक्त होता है इसका अंसर होगा विद्यूत जहां दोस्तों विद्यूत उद्यूग में अवरक्ष कच्छे माल की रूप में परियुक्त होता है दोस्तों नेक्स्ट कोश्चन अंत्रिक्ष में कुल कितने तारा मंडल हैं अंसर होगा 892 जहां 892 तारा मंडल हैं अंतरिक्ष में नेक्स्ट कोशन पृत्वी का सरोपर्थम चक्कर किशने लगाया जबरदस्त सवाल है दोस्तों पृत्वी का चकर सरोपर्थम किशने लगाया अंसर होगा दोस्तों पुर्तगाल निवासी फर्डिनेंड मैगलन जहां दोस्तों मैगलन ने ही सरपर्थम पृत्व का चक्कर लगाया था दोस्तों नेक्स्ट कोशन विक्ष की च्छानों पर उगने वाली को क्या कहा जाता है अंसर है कार्टिकोल्स विक्ष की छानों पर उगने वाली को कार्टिकोल्स कहा जाता है एंसर होगा दक्षिन अफिर्का वास्को डिगामा कहां कह रेने वाला था वास्कोडिगामा पुर्तगाल का रहने वाला था भारत में ऐसा कौन सा राज है जो कभी अंग्रेजों का गुलाम नहीं हुआ अंसर होगा गोवा जिहां गोवा भारत में ही एक ऐसा राज है जो कभी अंग्रेजों का गुलाम नहीं हुआ नेक्स्ट कोश्चन और इस वीडियो का अंतीम कोश्चन कवड़ी किस देश का राष्ट्री खेल है इसका अंसर होगा बांगला देश जहां कवड़ी बांगला देश का राष्ट्री खेल है दोस्तों तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो दिल से लाइक कर दीजेगा और मने सभी साथ हमें सेर कर दीजेगा साथ ही दोस्तों चैनल को सबस्क्राइब करना नहीं भूलिएगा जल्दी सबस्क्राइब कर लिजेगा तथा बील ऐकन को प्रिस कर लिजेगा जिससे की हमारी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेसिंग आपको पहले मिलेगी और आप हमारी वीडियो को सबसे पहले पाएंगे और साथ ही हमारा वार्षिर नंबर नोट कर सकते हैं 7050627934 तो ठीक है दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हैं जय भारत